नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं UKMSSB द्वारा जो नर्सिंग ऑफिसर के 1455 पदों पर वैकेंसी निकाली गई है, इस वैकेंसी के ऑनलाइन फॉर्म के बारे में आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे कि किस प्रकार से आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है। पूरी जानकारी दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां और हर एक जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको Uttarakhand Nursing Officer का ऑनलाइन फॉर्म भरना है। तो आपको बता दें, फॉर्म भरने के लिए आपको UKMSSB की ऑफिशियल वेबसाइट ukmssb.org पर आना है। उसके बाद यहां पर अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर एक बार फिर से अप्लाई now पर क्लिक करना है और यहां पर आपको देखने को मिलेगा नर्सिंग ऑफिसर फीमेल और मेल एग्जामिनेशन 2024। इस पे आपको क्लिक here पर क्लिक कर देना है। उसके बाद एक बार फिर से यहां पर आपको अप्लाई here पर क्लिक करना है। अब कुछ इस प्रकार से आपके सामने एक पेज आएगा। यहां पर आपको देखने को मिलेगा कैंडिडेट रजिस्टर here, आपको इस बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर पोस्ट नेम का सिलेक्शन कर लेना है। अगर आप फीमेल है तो यहाँ पर आपको nursing officer for diploma holder और डिग्री होल्डर देखने को मिल रहा है। इसी के साथ ही मेल के लिए भी ये सेम ऑप्शन देखने को मिल रहा है फॉर डिप्लोमा होल्डर और फॉर डिग्री होल्डर। तो आपको अपने हिसाब से सिलेक्शन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको मिस्टर देखने को मिल जाएगा, तो आप उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना नाम फिल करेंगे। नाम यहाँ पर आपको अपने कैपिटल लेटर्स के अंदर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी और यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर फिल करके जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिसमें सबसे पहले यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर वाले ओटीपी को फिल करना है। मोबाइल नंबर वाला ओटीपी आपको अपने मैसेज बॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करने के बाद यहाँ पर आपको अपने ईमेल आईडी वाले ओटीपी को फिल कर देना है। जो भी ईमेल आईडी वाला ओटीपी है उसे यहाँ पर आप फिल करेंगे और उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर आपको यूजर नेम और पासवर्ड देखने को मिल जाएंगे। आपको यहाँ प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स के अंदर कुछ चीजें पहले से फिल रहेगी और कुछ यहाँ पर फिल करनी होगी, जिसमें सबसे पहले यहाँ पर आप पिता का नाम और यहाँ पर माता का नाम फिल करेंगे और यहाँ से आप मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पोस्ट नेम जो कि हमने पहले फिल कर दिया था तो हमें देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पर हम एड्रेस के डिटेल्स में आ जाते हैं तो हमें सबसे पहले स्थायी पता फिल करना होगा।
स्थायी पता में हम यहाँ पर जो है सबसे पहले हाउस नंबर या स्ट्रीट को फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है हमें फिल करना है लोकेलिटी को। फिर यहाँ से हमें राज्य का चयन कर लेना है। राज्य का यहाँ से चयन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम जिले का चयन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम सिटी का नाम लिख देंगे और यहाँ पर हम पिन कोड लिख देंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आप सेम एज परमानेंट एड्रेस पर टिक कर देंगे तो ये जानकारी आपको फिल करने की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस अलग है तो यहाँ से आप अनटिक करेंगे और यहाँ पर आप जो है जानकारी फिल कर देंगे, और अगर सेम है तो सेम एज परमानेंट पर टिक कर देंगे। उसके बाद डोमिसाइल डिटेल्स पर आ जाते हैं। अगर आप उत्तराखंड राज्य के स्थायी निवासी है तो ऐसे में यहाँ पर आपको यस पर टिक करना है। उसके बाद यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर, उसके बाद यहाँ पर आपको डोमिसाइल इश्यूइंग डिस्ट्रिक्ट यानी कि किस जिले से आपको डोमिसाइल यानी कि स्थायी निवास का प्रमाण पत्र मिला है। उसके बाद यहाँ पर आपको डोमिसाइल इश्यूइंग डेट फिल करनी है और यहाँ पर आपको डोमिसाइल इश्यूड बाय, जिसमें आपको यहाँ पर एसडीएम तहसीलदार का जो पद है वो देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर आप नो करते हैं तो उसके बाद यहाँ पर आपको इन दोनों में से किसी में एक में यस करना होगा। तो यहाँ पर अगर आप डोमिसाइल है तो यस करेंगे और उसके बाद यहाँ पर ये जानकारी फिल कर देंगे। फिर बात आती है कैटेगरी रिजर्वेशन डिटेल्स की, तो यहाँ से आप अपनी जो कैटेगरी है उसका चयन कर लेंगे। कैटेगरी का चयन करने के बाद यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर यानी कि जाति प्रमाण पत्र की संख्या फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सर्टिफिकेट इश्यूइंग डिस्ट्रिक्ट का चयन कर लेंगे और यहाँ पर सर्टिफिकेट इश्यूइंग अथॉरिटी का चयन करेंगे और यहाँ पर आप सर्टिफिकेट इश्यूइंग डेट का यहाँ पर चयन कर लेंगे इस कैलेंडर में से। उसके बाद अगर आप सब कैटेगरी के अंदर आते हैं यानी कि अगर आप डिफेंडेंट है, फ्रीडम फाइटर के या एक्स आर्मी है या फिर आप पीएच कैटेगरी के हैं या फिर ऑर्फन चाइल्ड है उत्तराखंड के, तो इनमें से किसी एक का चयन करेंगे। अगर नहीं है तो आप इसे छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और अपनी डेट ऑफ बर्थ का चयन करेंगे। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से आप चयन कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ का चयन करने के बाद यहाँ पर जो है आपकी एज कैलकुलेट होकर आ जाएगी। आपको बता दें 1 जुलाई 2023 तक आप 21 वर्ष के होने चाहिए, तभी आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आप नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर अगर आप एम्प्लॉयड है तो यस करेंगे, अन्यथा यहाँ पर आप नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें आइडेंटिटी प्रूफ फिल करना होगा, जिसमें हम किसी भी एक का चयन कर देंगे और यहाँ पर हम जो है आइडेंटिटी नंबर फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर यानी कि अगर कोई अन्य मोबाइल नंबर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, हालांकि आवश्यकता नहीं है। उसके बाद जब आप नीचे की ओर आएंगे तो अदर डिटेल्स का एक पेज देखने को मिलेगा, जिसमें सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है एनसीसी बी और सी सर्टिफिकेट। अगर आपके पास एनसीसी का बी या सी सर्टिफिकेट है तो यहाँ यस करेंगे, अन्यथा यहाँ पर आप नो कर देंगे।
अगर आपने टेरिटोरियल आर्मी में दो ईयर के लिए सर्व किया है तो यस करेंगे, नहीं तो यहाँ पर भी आप नो रहने देंगे। और अगर आपके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल केस पेंडिंग है तो यहाँ यस, और अगर नहीं है तो आप नो करेंगे और उसके बाद आप अपडेट पर क्लिक कर देंगे। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा, यहाँ पर आपको प्रोसीड टू स्टेप सेकंड पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से क्वालिफिकेशन डिटेल्स का एक पेज आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने क्लास टेंथ की डिटेल्स फिल करनी है, जिसमें सबसे पहले आप यहाँ विद्यालय का नाम फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप क्या करेंगे, उसके बाद विद्यालय का नाम सबसे पहले फिल कर देंगे, एंटर पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप बोर्ड या यूनिवर्सिटी का चयन कर लेंगे, जिसमें सीबीएसई से अगर आपने सीबीएसई से कराया तो सीबीएसई फिल करेंगे, अगर आपने उत्तराखंड बोर्ड से कराया तो उत्तराखंड बोर्ड का चयन करेंगे। यहाँ पर आप मार्क्स या ग्रेड में से बताएंगे कि आपके जो अंक है वो किसमें हैं। यहाँ पर आपको पासिंग ईयर बताना है कि किस साल के अंदर आपने टेंथ क्लास पास करी थी। यहाँ पर आप मार्क्स ऑब्टेन बताएंगे और टोटल मार्क्स यहाँ पर आप फिल कर देंगे। उसके बाद परसेंटेज अपने आप कैलकुलेट हो जाएंगे। आपको यहाँ रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट भी फिल करनी होगी कि आपका जो रिजल्ट है वो कब डिक्लेयर किया गया था, तो आपको देखना पड़ेगा कि आपका रिजल्ट जो है कब डिक्लेयर किया गया था। मार्कशीट पर भी आपको देखने को मिल जाएगा, या फिर अगर आपको ऑनलाइन देखने को मिलता है तो वहां से भी आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ट्वेल्थ और यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन डिग्री या फिर डिप्लोमा के बारे में जिस किसी के बारे में आप फॉर्म भर रहे हैं तो उसकी जानकारी देनी होगी, जिसमें यहाँ डिग्री आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद डिग्री के बारे में जो टेंथ की डिटेल दी थी कुछ इसी प्रकार से आप डिटेल देंगे। फिर हम आ जाते हैं रजिस्ट्रेशन डिटेल्स के पेज के अंदर। तो यहाँ पर आपका जो है उत्तराखंड नर्सेज एंड मिडवाइफ्स काउंसिल के अंदर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, जिसमें आप रजिस्ट्रेशन संख्या फिल करेंगे, डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन और यहाँ पर आप वैलिडिटी फिल करेंगे कि जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो कब तक वैलिड है, तो यहाँ से आप फिल कर देंगे। उसके बाद प्रोसीड टू स्टेप थर्ड पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने अपलोड इमेजेस का पेज आएगा। यहाँ पर आपको चूज टू अपलोड फोटो पर क्लिक करके पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना है, जिसकी साइज 50 से 100 केबी तक होनी चाहिए और डायमेंशन भी यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं और सैंपल इमेज यहाँ पर आपको दी गई है। तो चूज टू अपलोड फोटो पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप अपना फोटो अपलोड कर देंगे। कुछ इसी प्रकार से यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर भी अपलोड करना है, जिसकी साइज 20 से 100 केबी तक होनी चाहिए और यहाँ पर डायमेंशन आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पर आती है मेन इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की बात, तो आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, जिसमें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, मैंडेटरी है, और जो डॉक्यूमेंट्स अगर बाकी जिन कैटेगरीज के अंदर आते हैं तो वो भी आपको फिल करने होंगे। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप हाई स्कूल सर्टिफिकेट और इंटरमीडिएट सर्टिफिकेट और उसके बाद अपने ग्रेजुएशन यानी कि डिग्री या डिप्लोमा का जो मार्कशीट है उसे अपलोड करेंगे। फिर यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आप category certificate S C S T O B C E W S से आते हैं तो आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा और बाकी जो सब कैटेगरीज है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। इसके साथ ही आपको Uttarakhand nurses and midwives council Dehradun का जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है उसे भी अपलोड करना होगा। तो आपको क्या करना है, आपको एक पीडीएफ बनानी है। पीडीएफ के लिए आपको ऑनलाइन टूल्स देखने को मिल जाएंगे। अगर आप जेपीजी टू पीडीएफ सर्च करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएंगे। वहां पर आप सारी जेपीजी को फिल करेंगे यानी कि अपलोड करेंगे और फिर पीडीएफ बनाकर उसे डाउनलोड करके यहां पर आपको चूज फाइल पर क्लिक करके अपलोड करनी है। ध्यान देने वाली बात यह है कि ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट आपके एक ही पीडीएफ के अंदर होने चाहिए। चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, उसके बाद अपलोड करेंगे और यहाँ पर आप प्रोसीड टू स्टेप फोर पर क्लिक कर देंगे। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर आपको फीस देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको I hereby declare that I have carefully read all the eligibility criteria पर टिक करना है और उसके बाद ऑनलाइन पेमेंट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ कंफर्म पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर आपको किसी भी एक पेमेंट गेटवे का सिलेक्शन कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की ओर आना है और पेमेंट नाउ पर क्लिक करना है। उससे पहले यहाँ आपको I have read and accepted payment terms and condition पर टिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको यस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर अगर आप नेट बैंकिंग से पे कर रहे हैं तो उसकी जानकारी फिल करके पे पर क्लिक करेंगे, आपका पेमेंट हो जाएगा। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट निकाल देना है। तो कुछ इस प्रकार से आप नर्सिंग ऑफिसर का ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। हमने आपको पूरी जानकारी दे दी है। अगर कुछ भी जानकारी आपको लगता है कि छूट गई है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए।